Lifestyle disease prevention YouTube channel पे हम आप सबका स्वागत करते हैं। मैं हूं Dr Titiksha Dhruv और आज हम सवाल करेंगे Dr Urman Dhruv से। हम पूछेंगे कि ऑयल्स के बारे में उनके क्या व्यूज है। लास्ट एपिसोड में उसके बाद बहुत सारी क्वेरीज हमारे पास आई थी और कई सारे हमारे व्यूअर्स जानना चाहते हैं ऑयल्स के बारे में। तो सबसे पहला क्वेश्चन है Dr Dhruv कि Ghee का क्या महत्व है?
Thank you Dr Titiksha. Ghee के बारे में जो कई सवाल आए हैं उनके जवाब आ, देते हुए मैं बताऊंगा कि सबसे पहला तो हमें याद रखना चाहिए कि Ghee रूम टेम्परेचर पर सॉलिड होता है और हमने ऑलरेडी बताया है कि जो भी सॉलिड ऑयल्स होते हैं, जो तेल सॉलिड होते हैं रूम टेम्परेचर पे, उन्हें ज़्यादा कंज्यूम करना अच्छा नहीं होता है। दूसरी चीज़, जो Ghee है उसमें करीबन पैंसठ प्रतिशत सैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं जो कि हेल्थ के लिए अच्छे नहीं हैं। खासतौर से ये Ghee रिफाइंड है, यानी कि प्रोसेस किया हुआ है, वो हाइड्रोजिनेटेड है और उसमें बहुत सारे Trans-fat होते हैं।
बराबर है?
Ghee का फायदा क्या है? नंबर वन, उसमें बहुत हाई स्मोकिंग पॉइंट है, यानी कि उसको पैन फ्राई करने से आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
हाँ, यहाँ पे मैं पूछना चाहूंगी तो क्या हाई स्मोकिंग पॉइंट वाले और अच्छे तेल में हमारे पास क्या अच्छा ऑप्शन अवेलेबल है?
हाई स्मोकिंग पॉइंट वाले हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है, जैसे कि avocado oil, almond oil, corn oil, canola oil, grape seed oil, peanut oil जिसको हम बहुत सारे गुजरात में इस्तेमाल करते हैं, सेफ्लावर और सीसमे ऑयल और सनफ्लावर ऑयल। ये सारे ऑयल्स, इनका स्मोकिंग पॉइंट हाई है और उनमें से जिसका केमिकल स्ट्रक्चर यानी कि जिसमें सैचुरेटेड फैटी एसिड्स कम है, उन सबको Ghee के बदले हम इस्तेमाल कर सकते हैं। हाँ, Ghee के और भी फायदे हैं। एक तो वो लंबे अरसे तक स्टेबल रहता है। वैसे भी जिन जिन तेलों में सैचुरेटेड फैटी एसिड ज्यादा होते हैं वो लंबे अरसे तक स्टेबल रहते हैं और उनके उनके अंदर से दुर्गंध आने से या रेंसिड होने के यानी कि बिगड़ जाने के चांसेस कम होते हैं। सो मेरी सलाह यही रहेगी कि Ghee को सिर्फ रोटी या पराठा पर अप्लाई करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, ड्रेसिंग या सॉटेइंग के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, पर लिमिटेड क्वांटिटी में। एक टीस्पूनफुल से ज़्यादा Ghee का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। कई लोग ये बताते हैं कि आयुर्वेद में Ghee का बहुत सारा इस्तेमाल होता है, कई सालों से भारतीय खासतौर से गुजराती इस्तेमाल कर रहे हैं, पर ये उसका सच्चा इस्तेमाल करने का तरीका नहीं है। सो, Ghee में कई लोग फ्राई करते हैं, वो नहीं करना चाहिए क्योंकि उसमें सेचुरेटेड फैटी एसिड ज़्यादा है। सो ऑल इन ऑल Ghee बहुत कम मात्रा में रोटी या पराठा पर अप्लाई करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, उससे ज़्यादा नहीं। ओके,
ठीक है, ठीक है। कहते हैं कि ऑलिव ऑयल दुनिया का श्रेष्ठतम ऑयल है, तो क्या हम सबको ऑलिव ऑयल पे शिफ्ट कर देना चाहिए?
देखिए, ऑलिव ऑयल माना के सबसे बढ़िया ऑयल है और पूरी दुनिया इसको सलाम भी करती है, पर एक चीज तेल के बारे में समझना बहुत जरूरी है कि हमें अपना कल्चर, अपनी ट्रेडिशन, अपनी संस्कृति, अपना खाने का तरीका बदलना नहीं है।
हम्म।
सो ऑलिव ऑयल के फायदे पहले देखें, वो वेजिटेबल ऑयल है, एनिमल ऑयल नहीं है, आइडियल ऑयल है क्योंकि उसमें मुफा मोनो अनसेचुरेटेड फैटी एसिड बहुत ज़्यादा है, खासतौर से वो अनप्रोसेस्ड है। तो वर्जिन ऑलिव ऑयल बहुत महँगा आता है, सो करीबन तीन गुना या चार गुना महँगा है। तो उसके लिए जो भी ट्रायल्स हुए हैं वो बताते हैं कि न सिर्फ वो एलडीएल यानी कि खराब तरह का कोलेस्ट्रॉल कम करती है, पर कार्डियोवास्कुलर बेनिफिट यानी कि हार्ट के लिए भी फ्रेंडली है, उनसे हार्ट अटैक कम होते हुए बहुत सारी ट्रायल्स में पूरी दुनिया में दिखाए गए हैं। तो उसके गैर फायदे क्या है? कुक करने पर उसका टेस्ट बिगड़ जाता है। इट इज गुड ओनली अगर उसे फ्राई, डीप फ्राई या रीफ्राई नहीं किया गया तो ही अच्छा है, जिसका मतलब है कि वो ड्रेसिंग, बेकिंग और सौतेइंग के लिए अच्छा है, पर बाकी गर्म करने पर उसके जो भी फायदे हैं या फ्राई करने पर उसके जो भी फायदे हैं वो चले जाते हैं क्योंकि उसका स्मोकिंग पॉइंट बहुत ही कम है।
जी सर, हाँ, इससे पहले एक Coconut oil के बारे में भी क्वेश्चन है सर। कहते हैं कि Coconut oil बहुत ज्यादा लोग इस्तेमाल करते हैं, तो उसके बारे में आपकी क्या राय है?
Well, coconut oil south India में बहुत इस्तेमाल होता है, उसके बारे में बहुत सारी ट्रायल्स हुई है और बहुत सारी कंट्रोवर्सी भी हुई है। कई साल तक ऐसा माना गया कि Coconut oil अच्छा ऑयल है, वो रूम टेम्परेचर पर सॉलिड हो जाता है तो अपनी थियरी के मुताबिक ठीक नहीं है। उसके अंदर सबसे highest saturated fatty acid 90% saturated fatty acid है और इसलिए वो खतरनाक हो सकता है।
उसमें ज़्यादातर medium chain saturated fatty acid है। तो बीच में करीबन पाँच सात साल ऐसे आए कि ये मीडियम चेन फैटी एसिड्स अपनी सेहत के लिए अच्छे होते हैं। खासतौर से उसमें से जो लॉरिक एसिड बनता है वो हार्मफुल है कि नहीं, वो बीच में जाना नहीं गया था।
हम्म
लेकिन अब विदाउट एनी डाउट, कोई शंका के बिना ये देखा गया है कि ये जो Coconut oil है वो एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है, बहुत ज़्यादा बढ़ाता है और अच्छे वाले कोलेस्ट्रॉल को कम भी करता है। उसमें से एनर्जी बहुत अच्छी मिलती है, but all in all our suggestion it is better to avoid, it is best avoided. Coconut oil को कंज्यूम नहीं करना चाहिए, वो सेहत के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। ठीक है।
जी, समझ गए। पिछले तीन वीडियो में हमने स्मोकिंग पॉइंट की बात की है, तो लोगों को ये भी जानना है कि स्मोकिंग पॉइंट आखिर में है क्या और उसका इम्पोर्टेंस क्या है।
स्मोकिंग पॉइंट के बारे में हमें बहुत सारी चीजें बताई है, फिर भी एक बार दोबारा फिर से बता देते हैं कि जिस टेम्परेचर पर किसी भी तेल को गर्म करने से उसमें से ब्लू कलर की फ्लेम निकलना शुरू होती है या ब्लू कलर का भूरे रंग का धुआं निकलना शुरू होता है, उसे उसका स्मोकिंग पॉइंट कहा जाता है। कई तेल में से कभी काले रंग का धुआं भी निकलता है। ये टाइम है वहां पर तेल का डिकम्पोजिशन चालू होता है। जो चर्बी है तेल की वो टूट के ग्लिसरॉल और फैटी एसिड्स में परिवर्तित होती है और ये जो ग्लिसरॉल है वो एक्रोलिन में कन्वर्ट होता है, जिसके कारण इस तरह का स्मोक निकलता है। कोई भी ऑयल, अच्छे से अच्छा ऑलिव ऑयल जिसके बारे में हमने बात की, उसको भी स्मोकिंग पॉइंट पे गर्म करने से ये होता है। अब प्रॉब्लम ये है कि जो भी हार्मफुल कंपाउंड्स बनते हैं ये सब नॉन वॉलेटाइल यानी कि धुएं में कन्वर्ट नहीं होते हैं और वो जो ऑयल है, तेल है, उसी में रहते हैं। यानी कि स्मोकिंग पॉइंट पर पहुंचने पर Trans-fat, टॉक्सिक सब्सटेंसेस और कार्सिनोजन जो कि लंबी अवधि पर लेने में अपने में कैंसर भी कर सकते हैं, ये सारे तत्व पैदा होते हैं। और इसीलिए किसी भी तेल को स्मोकिंग पॉइंट पर गर्म करने से भारी सेहत को नुकसान पहुंचता है और इसीलिए सभी तेल का स्मोकिंग पॉइंट जानना जरूरी है। दूसरी बात ये रहेगी कि किसी भी अच्छे से अच्छे ऑयल को फ्राई, डीप फ्राई या रीफ्राई करने से ये सब तत्व Trans-fat, टॉक्सिक सब्सटेंसेस और कैंसर पैदा करने वाले तत्व पैदा होते हैं। यानी कि कोई भी ऑयल फ्राई करने से, तलने वाली चीज करो तो नुकसानदेह है। ठीक है।
हम्म।
Trans-fat, कई लोग इस Trans-fat से डर गए हैं, डरना जरूरी है क्या?
बिल्कुल जरूरी है, बहुत जरूरी है और इसीलिए तीनों वीडियोस में हमने Trans-fat के बारे बारे में बार बार बातें की है। यहाँ तक कि यूएसए के अंदर ये ट्रांस फैटी एसिड के कारण करीबन थर्टी थाउजेंड से एक लाख तक के मौत पाए गए थे, इसीलिए वहां पर Trans-fat को बैन किया गया है।
हम्म।
आगे हमने बताया कि जो Coconut oil यानी कि नारियल का तेल है वो एलडीएल को बढ़ाता है, पर ये जो Trans-fat है वो तो अच्छी लिपिड को यानी कि एचडीएल को कम करता है और हाइड्रोजिनेशन के कारण जो सिस मॉलिक्यूल है, जो केमिस्ट्री जानते हैं वो जानते हैं कि सिस मॉलिक्यूल हाइड्रोजन एक तरफ रहता है जबकि ट्रांस मॉलिक्यूल में हाइड्रोजन दूसरी तरफ आ जाता है। तो गर्म करने से हाइड्रोजिनेशन होने के कारण सिस मॉलिक्यूल ट्रांस मॉलिक्यूल में परिवर्तित होता है। जितना रिस्क, जितना जोखिम Trans-fat से है, उतना ही जोखिम पाने के लिए हमें पंद्रह प्रतिशत सैचुरेटेड फैटी एसिड और लेना पड़ेगा। यानी कि सैचुरेटेड फैटी एसिड जिसके बारे में हम कहते हैं कि वो खतरनाक है, Trans-fat उससे भी एक सौ पंद्रह प्रतिशत ज्यादा खतरनाक है। नॉट ओनली ये हार्ट अटैक लाता है, उससे अल्जीमर डिजीज यानी कि भूलने की बीमारी जिसे हम कहते हैं, डायबिटीज, वजन बढ़ना, इनफर्टिलिटी और डिप्रेशन, ये सब होने का खतरा रहता है। इसलिए Trans-fat से डरते रहो और जहां कहीं पर भी खाना खरीदो उसके ऊपर हाइड्रोजिनेटेड या पार्शियली हाइड्रोजिनेटेड लिखा है तो उससे दूर रहिए। ठीक है
बिल्कुल बराबर है सर। मैं आपको बताना चाहूंगी कि we have received almost ten to twelve questions regarding the use of butter. Butter के बारे में लोगों को जानना है, क्या वो ब्रेड पे जो लगा के इस्तेमाल करते हैं तो दो तीन चम्मच नहीं यूज कर सकते क्या? ये ठीक नहीं होगा?
जी नहीं, बिल्कुल बिल्कुल ठीक नहीं होगा।
हम्म,
बटर फिर से याद करा दे, रूम टेम्परेचर पर वो सॉलिड होता है।
हम्म,
एनिमल फैट है क्योंकि गाय या आ, किसी भी बफेलो के आई मीन भैंस के दूध में बनाया गया है तो वो एनिमल फैट है।
मिल्क से।
दोनों तरह से सॉलिड भी रूम टेम्परेचर पे है, एनिमल फैट है इसलिए भी हानिकारक है। बहुत सारे सैचुरेटेड फैट होते उसमें होते हैं, तो एलडीएल कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, उसका स्मोकिंग पॉइंट बहुत ही कम होता है, यानी कि गर्म करने पर, गर्म ब्रेड पर लगाने से तो और भी खतरनाक हो जाता है। सो ऑल इन ऑल It is always safe better to avoid butter oil and better to replace it with a better oil.
हम्म,
किसी भी अन्य ऑयल से बटर और Coconut oil को रिप्लेस करना बेहतर रहेगा। यहाँ पर मैं एक राइस ब्रान ऑयल के बारे में बता दूँगा। राइस ब्रान ऑयल आजकल बहुत सारा इस्तेमाल हो रहा है, वो बिल्कुल अपने सिंग तेल यानी कि पीनट ऑयल के बराबर है।
जी। बिल्कुल।
उसमें 25% सैचुरेटेड फैट है और बाकी के अनसेचुरेटेड और मोनोसेचुरेटेड फैट है। तो आप पीनट ऑयल इस्तेमाल करो या राइस ब्रान ऑयल इस्तेमाल करो, दोनों के स्मोकिंग पॉइंट भी बराबर है। So rice bran oil one can say कि वो थोड़ा महँगा सा पीनट ऑयल है, उतना खर्चा करने की जरूरत नहीं है। उसके बदले में लिमिट में आप पीनट ऑयल यानी कि सिंग तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है।
हाँ, thank you very much sir. वैसे मैं ये भी पूछना चाहती थी कि आजकल कई कंपनियों ने दो या तीन ऑयल्स का मिश्रण, उनका संयोजन बेचने की प्रक्रिया चालू की है, तो ये तरीका क्या सेहत के लिए फायदेमंद रहेगा? रहेगा तो कितना रहेगा?
थियरेटिकली यानी कि वैसे बात करें तो ये बहुत अच्छा आइडिया है, बहुत अच्छी सोच है कि पुफा वाले और मुफा वाले जो तेल है उनका मिक्सचर किया जाए।
हम्म।
पर इन सभी के स्मोकिंग पॉइंट अलग होने के कारण जब इस तरह से कॉम्बिनेशन वाले ऑयल्स इस्तेमाल होते हैं तो उसको गर्म करने पर थोड़ी सी स्मेल बिगड़ जाती है, टेस्ट भी बिगड़ जाता है।
सही बात।
फिर भी सेफ्लावर ऑयल, सनफ्लावर ऑयल या सोयाबीन ऑयल जो कि पुफा वाले ऑयल है, और ऑलिव ऑयल, मस्टर्ड ऑयल और ग्राउंडनट ऑयल यानी कि मूंगफली का तेल, ये मुफा वाले ऑयल है, तो इन दोनों को मिक्स किया जाता है। पर अगर पर्सनली मेरी अगर सजेशन या सलाह मांगा मांगी जाए तो मैं डेफिनेटली बताऊँगा कि कुकिंग का जो पर्पस है, कुकिंग की जो मेथड है, उसके मुताबिक तेल बदलते रहना चाहिए रादर देन दो या तीन तेल को मिक्स करना।
ठीक है सर जी, आपने बताया था कि उपयोग के मुताबिक तेल की पसंदगी करनी चाहिए, तो क्या आप एक बार फिर उसके बारे में हमसे बात कर सकते हैं?
डेफिनेटली हम बहुत बहुत ब्रीफ में आपको बता देंगे कि किस ऑयल का उपयोग किस पर्पस के लिए किया जाता है।
Thank you. जी।
Searing, browning and deep frying, इसमें से सीयरिंग और ब्राउनिंग बहुत गर्मी पर किसी भी फूड को गर्म किया जाता है और उसके ऊपर थोड़ा सा ब्राउन कलर का क्रस्ट आता है, उसको बोलते हैं।
हम्म। जी।
जबकि डीप फ्राइंग जो हम भजिया बनाते हैं या समोसा बनाते हैं या बनाते हैं, तलते हैं, उसको किया जाता है।
तलते हैं,
सरलता सीयरिंग और ब्राउनिंग मीट के लिए इस्तेमाल होता है, जबकि डीप फ्राइंग अपने वेजिटेरियन फूड के लिए होता है।
सही।
तो ये तीन तरीके हैं।
जिसके लिए साधारणतः हाई स्मोक पॉइंट वाले तेल इस्तेमाल किए जाने चाहिए, सनफ्लावर, एवाकेडो या फिर रिफाइंड ऑलिव ऑयल। पर मेरी सलाह है ये सभी तेल जैसे ही गर्म किए जाएँगे अपने जो भी पॉजिटिव पॉइंट है वो गंवा देंगे, इसलिए फ्राई, डीप फ्राई या रिफ्राई करना नहीं चाहिए। दूसरी, Baking, oven cooking and stir frying.
बिल्कुल।
Baking हम जानते हैं कैसे किया जाता है। अवन कुकिंग में इन सब चीजों को अवन में कुक किया जाता है, या फिर स्टर फ्राइंग जिसमें हम पैन के अंदर थोड़ा सा तेल डाल के फ्राई करते हैं, जिसे स्टर फ्राइंग कहते हैं। उसके लिए हम मॉडरेट स्मोकिंग पॉइंट वाले ऑयल यानी कि कनोला, पीनट ऑयल यानी कि मूंगफली का तेल, सनफ्लावर ऑयल यानी कि सूर्यमुखी का तेल या फिर लाइट वर्जिन ऑलिव ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरी बात आती है लाइट सोटेइंग सॉसेज और low heat baking.
सही है,
This is known as sauteing, जिसके अंदर हम सातलते हैं, जिसे गुजराती में सातलते बोलते हैं, हिंदी में सातलते बोलते हैं। ये जो है वो सॉसेज के लिए इस्तेमाल करता है, ज्यादातर चटनी के रूप में हम इसे इस्तेमाल करते हैं। और तीसरा है लो हीट बेकिंग, ये पोटेटोज है जो लो हीट पर बेक किए गए हैं। इसके अंदर हम लो स्मोकिंग पॉइंट वाले ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि मक्के का तेल, सोया का तेल, सीसम यानी कि तल का तेल या फिर हमारा मूंगफली का तेल इसके अंदर हम इस्तेमाल कर सकते हैं। मूंगफली की सबसे बढ़िया चीज ये है कि उसके कारण खाने को थोड़ा सा टेस्ट मिलता है और उसकी कोई भी खराब स्मेल नहीं होती है। और आखिर में हम जाएँगे ड्रेसिंग और डिप्स, जिसके अंदर हम सलाद के ऊपर जैसे ड्रेसिंग करने के लिए ऑयल इस्तेमाल करते हैं जिसे गर्म नहीं किया जाता है, या फिर जैसे डिप्स ऑयल के अंदर डिप करके हम खाना खाते हैं, साधारणतः हम अचार के लिए इस्तेमाल करते हैं, चटनी में इस्तेमाल करते हैं, सॉस बनाकर इसे इस्तेमाल करते हैं। तो इसके लिए कोई भी ऑयल चलेगा जो कि बिल्कुल कम स्मोकिंग पॉइंट वाला है तो भी चलेगा, जैसे कि ऑलिव ऑयल या तल का तेल या फिर सूर्यमुखी का तेल या फिर हमारा मूंगफली का तेल या फिर राई का तेल, जिसे कई पंजाब के लोग इस्तेमाल करते हैं। तो ये इन शॉर्ट हुआ किस पर्पस के लिए आपने खाना बनाया है और किस पर्पस के लिए आप तेल इस्तेमाल कर सकते हो और उस तरह से तेल को सिलेक्ट करना।
ठीक है सर। तो इस सीरीज में बने तीन वीडियोस का निष्कर्ष क्या रहेगा, उसका क्रक्स क्या रहेगा, आप कह सकते हैं सर प्लीज?
बिल्कुल, और मेरी अगर सुनी जाए तो ये सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड है, इसको बार बार याद करते रहना चाहिए। Oil is an oil is an oil, तेल आखिर में तेल है और वो कैलोरीज ढाई गुनी ज्यादा देता है कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन से, तो वो बहुत चर्बी देता है और कैलोरीज देता है। आपका वजन बढ़ने की पूरी संभावना है। खुराक में 10 या 15 प्रतिशत से ज्यादा खा, खाने में तेल का उपयोग नहीं होना चाहिए। Trans-fat शब्द से, हाइड्रोजिनेटेड शब्द से, पार्शियली हाइड्रोजिनेटेड शब्द से बिल्कुल डरे रहिए। कैलोरीज से भी डर कर रहिए। 20 या 30 एमएल तेल पूरे दिन में अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो बटर और Coconut oil यानी कि मक्खन और नारियल के तेल को छोड़ के बाकी सभी तेल अच्छे हैं। पर जैसे ही आप उस ऑयल को इस्तेमाल करते हैं जो रूम टेम्परेचर पर सॉलिड है तो वो आपके लिए खतरा बन सकता है। पर कोई भी ऑयल जैसे ही आपने तलने के लिए इस्तेमाल किया, दूसरी बार तलने के लिए इस्तेमाल किया या फिर बार बार तलने के लिए इस्तेमाल किया, तेल अपना सभी फायदा गंवा देता है, कितना भी अच्छा तेल है, और वो खतरनाक बन जाता है। इसीलिए पर्पस ऑफ कुकिंग के मुताबिक ऑयल को चूज कीजिए। जैसे ही पर्पस बदलता है, आपका खाने का जो हेतु है वो बदलता है, तो ऑयल बदल दीजिए। तेल को ज्यादातर संग्रह मत कीजिए, स्टोर मत कीजिए, जितना जरूरी है उतना ही खरीदिए। ज्यादा से ज्यादा दो महीने से ज्यादा तेल को स्टोर नहीं करना चाहिए, और करना है तो उसे बिल्कुल सूखी जगह पे, ठंडी जगह पे और जहां पर सूर्य प्रकाश नहीं आ रहा हो वहां पर स्टोर करना चाहिए। तो
धन्यवाद सर जी, हम सब कुछ समझ गए।
थैंक यू. सो ये हुई हमारी आज के आपके प्रश्नों के जवाब। अगले शुक्रवार को जो कि कोविड की बारी है, पर उस दिन आपको हम एक और चीज याद करवाएंगे, फ्लू शॉट, इन्फ्लुएंजा की वैक्सीन कब लेनी और क्यों लेनी। और अगले मंगलवार को हम एक और जीवन शैली के विषय के साथ आएंगे और वो होगा शुगर सब्स्टिट्यूट how safe, यानी कि जो शुगर फ्री के लिए हम कम शुगर वाले ऑप्शन इस्तेमाल करते हैं वो कितने सेफ है। कई लोग ऐसा मानते हैं वो अनसेफ है, कई मानते हैं कि वो तो बिल्कुल सेफ है, तो उसके बारे में हम जानकारी पाएंगे। तो आज यहाँ पर ही रुकेंगे। हमारी तरफ से खूब खूब आभार, धन्यवाद। अगर आपको ये सब वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो आप उसे फॉरवर्ड करना नहीं भूलना। अगर आपने हमारी चैनल सब्सक्राइब नहीं की है तो lifestyle disease prevention YouTube channel को बेल बटन दबाकर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद, आभार।
Thank.